नमस्कार, खोलेंगे दुनिया के राज, Raaznama Duniyan के साथ मैं प्रिया।
मेरठ में शनिवार रात कांवड़ियों का डीजे 11 केवी की हाई टेंशन लाइन से टकरा गया। इससे उसमें करंट उतर आया। मेरठ के डीएम दीपल मीना ने बताया कि करंट लगने की वजह से 10 कांवड़िए झुलस गए थे। अस्पताल में इनमें से पांच की मौत हो गई, वहीं दो की हालत गंभीर बनी हुई है। हादसा थाना भावनपुर क्षेत्र में राली चौहान गांव में हुआ। ये सभी हरिद्वार से कांवड़ लेकर आए थे। मृतकों के नाम हिमांशु, प्रशांत, महेंद्र, लक्ष्मी और मनीष बताए जा रहे हैं। हिमांशु और प्रशांत दोनों सगे भाई हैं। तीसरे सगे भाई विशाल की हालत गंभीर है। सभी मृतक राली चौहान गांव के ही रहने वाले हैं। बताया जा रहा है कि हादसा रात साढ़े आठ बजे के आसपास हुआ, जब युवक अपने गांव राली चौहान लौट रहे थे। कांवड़ियों के साथ ऊंचा डीजे था, जो गांव के मंदिर के पास हाई टेंशन लाइन से टकरा गया, जिससे इसमें करंट उतर आया। मौके पर चीख पुकार मच गई। कुछ लोगों ने घायलों को ट्रॉली से अलग किया। सूचना पर डीएम और एसपी मौके पर पहुंचे। घायलों को गंगानगर के आईआईएमटी मेरठ के आनंद अस्पताल और मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया है। घटना से गुस्साए गांव वालों ने जाम लगा दिया। कई थानों की फोर्स मौके पर पहुंच गई है। सीओ देवेश प्रताप चौहान ने बताया कि युवकों ने जेई से कहा था कि वो कावड़ लेकर आ रहे हैं, 11 केवी की लाइन से बिजली सप्लाई बंद कर दी जाए। जेई ने कहा कि बिजली कट गई है। इसके बाद युवक कावड़ लेकर आए, लेकिन बिजली कटी नहीं थी और हादसा हो गया।
ऐसे ही बने रहिए Raaznama Duniyan के साथ। धन्यवाद।